स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल पे, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो ट्विटर अकाउंट है वो फिर से हैक कर लिया गया है। हाँ भाई, चल रही है ना रिकॉर्डिंग? ओके। तो एक बार पहले भी हुआ था और अब फिर से हो गया है। मतलब देख रहे हो, अब भारत के प्रधानमंत्री का भी अकाउंट सेफ नहीं है तो आम जनता का तो भैया होगा ही कहाँ से भाई। कितने भी टू फैक्टर क्यों ना यूज कर लो, कुछ नहीं हो सकता। मतलब कुछ भी लगा लो, पेन ड्राइव की आती है तब भी लगा लो, तब भी आपका अकाउंट सेफ नहीं है। मतलब डिजिटल मार्केटिंग, डिजिटल चीज है भैया, कुछ भी नहीं हो सकता यहाँ पे। सेफ के नाम पे यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा आप लोगों को। तो विभिन्न अखबारों ने न्यूज़ कवर की है कि भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जो अकाउंट है वो फिर से से मतलब फिर से हैक हो गया है। अब हैक जिसने किया है उसने कुछ तो लिखा होगा ना, हैक करके कैसे पता चला भैया हैक हो गया? तो जो लिखा है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर देख रहे हैं द इंडियन एक्सप्रेस, एनडीटीवी और भी यहाँ पर बहुत सारी न्यूज़ जो है, मैं एक दो और लेके नहीं आया, काफ़ी है आप लोगों को बताने के लिए कि हाँ भैया हैक हो चुका है। अब ये देखिए, ये हैक होने के बाद वो जो महाशय हैं उन्होंने ट्वीट किया यहाँ से नरेंद्र मोदी जी के अकाउंट से कि भैया अकाउंट पे ट्वीट करते हुए, मतलब यहाँ से ट्वीट करते हुए कहते हैं कि भैया इंडिया ने जो है, इंडिया ने जो है ऑफिशियली अडॉप्ट कर लिया है बिटकॉइन को एज अ लीगल टेंडर। मतलब भारत में क्रिप्टो करेंसी के ऊपर अभी हाल फिलहाल में शीतकालीन सेशन चल रहा है, जहां पर अभी ये इसके ऊपर इसको रेगुलेट करने की बात हो रही है। यहाँ तक कि कहा जा रहा है कि उसे बैन कर दिया जाएगा। और जैसा भारत में जो यंग, जो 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 यू ये कहें कि जो जवान जो जनरेशन है आज की डेट में, जैसे उनके अंदर एक होड़ मच गई है कि इन्वेस्टमेंट करनी है तो क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट करनी है, क्योंकि भाई आने वाले टाइम में ये बहुत ज़्यादा हमको ये क्या कहेंगे बूम करेगी इकोनॉमी और हमें करोड़पति बना देगी थोड़े टाइम बाद। एक छोटी सी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूं तो जब ये आया था क्रिप्टो करेंसी, बिटकॉइन आया था, तब इसकी जो वैल्यू थी पॉइंट जीरो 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 एट, शायद शायद इतनी है, शायद इतनी है डॉलर, इतने डॉलर थी। आज की डेट में सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर हो चुकी है भैया एक क्रिप्टो करेंसी की वैल्यू, मतलब, मतलब एक बिटकॉइन की वैल्यू। तो ये उम्मीदें हैं कि भाई आने वाले टाइम में शायद ये बूम करेगा और हमारी मतलब हम तो रातों रात अमीर हो जाएंगे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पहले भी ये बात बोली थी मंच के ऊपर कि देखिए ये जो बिटकॉइन है, जो क्रिप्टो करेंसी है, इसको सुधारना होगा, इसको सही करना होगा कि लोगों के बीच में एक अफवाह फैल रही है। देखिए लीगल टेंडर नहीं है, तो जिस महाशय ने ये बात बोली है, जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बोलते आ रहे हैं कि ये कोई हम अपने देश में लागू नहीं करने वाले, एक पूरी दुनिया के अंदर एक ऐसा देश है जिसने इसे लीगल करार दिया है, एल सल्वाडोर ने, जहां पर जिन जो तो खुद बर्बाद हुए बैठे हैं, तो उन्होंने कहा है कि भैया हम भी क्रिप्टो करेंसी में काम चला लेंगे, तो आन दो भैया हमारे देश में भी। तो यहाँ पर तो है नहीं। तो जिन्होंने हैक किया उन्होंने लिखा कि भारत ने क्रिप्टो करेंसी को as a legal tender adopt कर लिया है। अब गवर्नमेंट इसके ऊपर मतलब आप देख लीजिए कि गवर्नमेंट ने अलाउ कर दीजिए कर दिया है और इसे यूज़ कर लीजिए। तो एक आप इस मैसेज से सीखे हैं, मतलब इस ट्वीट से सीखे तो सीखने को ये मिलता है कि पाकिस्तान का भी अकाउंट हैक हुआ था, जो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, वहाँ का अकाउंट हैक हो के, Twitter का अकाउंट हैक हो गया, तो वहाँ के लोगों ने कहा था कि देखो महाशय हमें हमारी तनख्वाह दे दो, हम बिना तनख्वाह के बैठे हैं। तो वहाँ तो ये बोला गया था। भारत में जब ये हैक हुआ, मतलब ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का अकाउंट हैक हुआ, तो यहाँ पर कहा गया देखो भैया बिटकॉइन जो है वो लीगल टेंडर हो गया है। <laughs> लेवल देख रहे हो हमारे देश का कितना ऊपर हुआ हुआ है। पाकिस्तान में तो कह रहे हैं यार हमें तनख्वाह दे दो, भारत में बोल रहे हैं यार बिटकॉइन जो है वो लीगल टेंडर हो गया है। और काफी सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है भाई ने, लगता है तभी ये इतने, इतने इन्होंने हैक करके इतना कष्ट उठाया है। हैक करने वाला भी छोटा मोटा नहीं है लगता है, वो पूरा रुपया लगा के बैठा है उसके अंदर बिटकॉइन में, ताकि इंडिया से मान्यता मिले, मेरे भी कुछ मतलब यहाँ पर रुपए बन जाए यहाँ। क्लियर? तो ये जो चीज़ है वहाँ पे लिखी गई है। देखो बिटकॉइन के बारे में बता दें कि भैया इसको पकड़ नहीं सकते, ऐसी चीज़ है। बिटकॉइन एक चेन, क्रिप्टो करेंसी एक ऐसा चेन सिस्टम है जिसको पता नहीं लगाया जा सकता किसके पास कितना है, कहाँ से आया है, कहाँ से जनरेट हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। बहुत सारे मशीन इसके अंदर लगाई जाती है, माइनिंग कहते हैं बिटकॉइन माइनिंग। अगर एक बिटकॉइन आपको बनाना है तो बहुत सारे कंप्यूटर लगते हैं, बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी खर्च होती है, बहुत कुछ खर्च होता है। तो यहाँ पर एक बिटकॉइन बन के आता है। तो एक तरीके का यहाँ पर कहें तो काफ़ी ज़्यादा कीमत इसकी हुई हुई है। तो एक इसको जब तक गवर्नमेंट लीगल ना बना दे तब तक इसमें इन्वेस्टमेंट करना एक तरीके का खतरे से ही मतलब बहुत ज़्यादा खतरा है इसके अंदर। अब यहाँ पर जब ये सब ठीक हो गया तो कहा भैया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के अकाउंट से फिर से कहा गया कि देखिए एक कॉम्प्रोमाइज़ हो गया था। कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब एक तरीके का किसी ने हैक कर लिया था और अब चीज़ें ठीक हो गई हैं। वहाँ पर Twitter वालों ने भी कहा देखिए हम भी आपके अकाउंट को लेकर बहुत सावधानी बरते हुए हैं, हम ट्वेंटी फोर सेवन आपके अकाउंट की सुरक्षा में लगे हुए हैं। <laughs> मतलब देख रहे हो ट्वेंटी फोर सेवन सुरक्षा में लगने के बावजूद भी अकाउंट हैक हो गया। कैसे? अरे अब और एक बार नहीं, दो बार हुआ है। दूसरी बार कहाँ, एक बार पहले हुआ था 2020 के अंदर, जब ये डोनेशन मांगा गया था, तो डोनेशन मांगने का लिए कहा गया था कि क्रिप्टो करेंसी के अंदर डोनेशन आप दीजिए, जबकि ऐसा था नहीं। तो एक तो यहाँ पर हुआ था, क्या भारत के प्रधानमंत्री का ही हुआ है, क्या किसी और का नहीं हुआ? और भाई साहब बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े लोगों का अकाउंट हैक हो चुका है, जैसे जो फॉर्मर प्रेसिडेंट बराक ओबामा उनका अकाउंट, और जो आज के प्रेसिडेंट हैं और वाइस प्रेसिडेंट हुआ करते थे जो बिडेन यूएस के, उनका, और माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स। मतलब यार चल क्या रहा है, बिल गेट्स जितने बड़े बड़े लोगों के अकाउंट हैक हो रहे हैं, हम हमारे जैसे छोटे मोटे लोग यहाँ पर दो वो लगा के बैठे हैं, टू फैक्टर सेटिंग, मतलब क्या कहते हैं उसको, सेफ्टी, टू फैक्टर सेफ्टी। जैसे गूगल कहता है कि आप भैया दो मतलब दो चरण इसमें सेफ्टी का बढ़ा के रखिए। टेस्ला के जो चीफ हैं बहुत फुदकते हैं, ये बहुत इंटेलिजेंट प्राणी है, तो इनका भी अकाउंट हैक हो गया है। मतलब सबका हुआ हुआ है, कोई भी बचा नहीं है। और सब यहाँ पर देखिए, अब ये दैनिक भास्कर वाले क्या कह रहे हैं कि देखो अकाउंट हैक हो जाता है, तो अकाउंट हैक हो जाए तो कैसे पता चले? देखो इजी सी चीज़ है, अकाउंट हैक हो जाए तो आपके अकाउंट से ऑब्वियसली किसी ने तो कुछ गलत पोस्ट किया ही होगा, फोटो कुछ गलत पोस्ट करेगा, किसी को कुछ आईडी मतलब कि किसी को फोटो गलत या मैसेज गलत सेंड करेगा तो पता चलेगा, ऑब्वियसली पता चल ही जाना है। दैनिक भास्कर वाले भी क्या बता रहे हैं हमको नहीं है। तो कह रहे हैं कि देखो ट्विटर अकाउंट का वालों क्या क्या करना चाहिए आपको, ट्विटर अकाउंट अगर सेव करना है या फिर प्राइवेसी पे जाके सेटिंग वेटिंग कर लीजिए, उसको सही कर लीजिए, आपका थोड़ा बहुत अकाउंट बच जाएगा तो ठीक है। फिर अकाउंट हमें और थोड़ा बहुत ये बताते हैं कि देखो अकाउंट को ज़्यादा सेव करने के तरीके, ये भास्कर वाले हमको बता रहे हैं कि देखिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑन करके <laughs> अलग अलग ईमेल आईडी बना लीजिए, फिशिंग लिंक पर क्लिक ना करें, रिमेंबर पासवर्ड का यूज़ ना करें, ब्राउज हिस्ट्री को क्लियर करें, एंटीवायरस प्रोग्राम यूज़ करें, पब्लिक वाईफाई का यूज़ ना करें, साइबर कैफे में लॉगिन ना करें। एक चीज़ जरा मुझे इनसे पूछो यार कोई भास्कर वालों से, <laughs> प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनमें से क्या कौन सी चीज़ इन्होंने उल्लंघन कर दी होगी यार कि उन्होंने इनका उनका अकाउंट हैक हो गया, या फिर होता है ना कि यूट्यूब पे भी काफ़ी सारे लोगों का अकाउंट हैक हो जाता है क्योंकि उनके पास किसी का फीमेल फीमेल क्या है ईमेल एड्रेस आया हुआ होता है गलत वाला, तो उस पर वो क्लिक कर देते हैं प्रमोशन के चक्कर में, तो वहाँ पर लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसी का प्रमोशन नहीं किया होगा, वो बेचारा खुंदस खा के बैठ गया और कहता कि भैया हाँ भैया हम तो अकाउंट लेके जाएंगे। तो ये चीज़ें हैं। तो खैर वापस आ गया है, कुछ टाइम के लिए हुआ था, अब तो ये बस इतना ही था। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, और ज़्यादा ही पसंद आ गई है तो भैया क्या कर सकते हो, ये दोनों को शेयर करो यार, हमको भी शेयर करो, बोले तो Self Study चैनल को भी शेयर करिए और वीडियो को भी शेयर करिए। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching.